नवस्कार आप सभी का हमारे चैनल का निकाज फैसन पॉन में बहुत दोज स्वागत है आज मैं आपको तरह तरह के छोटे छोटे पीस जो हमारे साटन के या कोटन के हमारे पास बस जाते हैं उनको यूज करके एक बेद खूसूर्थ फ्लावर बास्केट सेंडर टेबल पर चैनल के साथ बने रहे चलो तो फिर सरू करते हैं लैट स्टार्ट हमारे जो फ्लावर की सेंटर टेबल पर रखने की बास्केट बनाने जा रहे हैं उसके लिए सबसे पहले हम मैटेरियल बता देते हैं आप लोगों को थ्रेड और बहुत सारे कलर की कपड़े यूज करने ह हमें कोटन हो या फिर यह साटन ज्यादा तर हम साटन लेंगे या फिर सीमर हो और यह हमने यह प्लास कट करने के लिए लिए यह जो हमारे पास लोगे कतार है यह हमने ग्रीन टेप लिए हैं और कुछ पीस हमने कट करके भी रखे हुए हैं लोगे कितार के और यह नहीं करते हैं, अब इसको हम सेंटर टेबल में फ्लावर बास्किट बनाएंगे और ये कोटन लिए हमने और इसके बाद हमें इसको बनाने के विदी बताती हूँ आप लोगों को तो चलो शुरू करते हैं ये हमने थ्री पीस, ये थ्री एंड हाप का स्क्वेर पार्ट लिए, थ्री पीस उसके बाद ये हमने तू इंच के स्क्वेर लिए हैं, फोर और उसके बाद ये हमारे हैं थ्री इंच के, थ्री इंच के विए फोर स्केर, बन टू थ्री एंड और ये बन पीस हमने एक्स्टर लिया है उसके बाद हमारा जो हमने ये लोगों का तार लिया है, वो हमारी इसकी लंबाई है, 6 इंच इसको यह एकदम फ्लेक्सिबल होता है इसको हम कैसे भी मोड सकते हैं और यह हमने कोटन लिए इस तरह से सब कपड़ों में हम इतने इतने पीस कट कर लेंगे लिए कलर कोपड़ों में पिंक है लो जो भी कलर आप लोग लेना चाहे उ Алडू के ले सकते हैं उसके बाद ही 16120 हमने और इसको आगले से इसको वड लेंगे हम हीं avec लगाने के बाद इसके उपर हम कोटन लगाएंगे कोटन लगाने के बाद इससे हमने एक एक एक्स्टर पीस अपने रखा था इसके उपर लगाने के लिए इसको ऐसे इसके उपर ऐसे लगा लिया यह लगा दिया है यह बड्स की तरह बन गया है और इसके बाद इसको हम यह वायर आप चाहे तो यह बड़ी भी ले सकते हैं जैसे कि हमने फ्लावर बड़े बनाने है तो बड़े ले लेंगे छोटे बनाने है तो छोटे ले लेंगे और यह जो पीस का हमने साइज लिया है यह साइज हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं जैसे अगर हम फ्लावर छोटे बनाने चाहते हैं तो छोटे फीस कट करेंगे देखो पहले हमने ये कोर्णर इधर सेंटर की तरफ किया फिर दूसरे वाला कोर्णर सेंटर की तरफ किया और उसके बाद इसको ऐसे फोल्ड कर लिया ये साटन कपड़ा इसली मुद्दा नहीं ह है एक लिटर पानी में हमने दूर्टी स्कून हमने गम मिलाया और उसके बाद उसको उसमें भिगो के और ढूब में सुको के आईरन क्या हुआ कपड़ाया थाकि ये जीली मुड़ जाए और जैसी सेप हम देना चाहें वह सेप हम दे सके जैसे ये हमने इस तरह से ले लिया इदर तो इसको इसके हाफ में रखके ताकि ये रोजगी से शेप आ जाए हमारे इसमें पिर उसके बाद दूसरे वाला सभी पीश को ऐसे करते रहेंगे और ऐसे हम ये फ्लावर को कम्प्लीट करेंगे इसको निच्चे से अच्चे से बानते रहेंगे ताइट आइट ताकि निकलेना इसके बाद ताकि ये इख के बाद ही अजा How इसके बाद इन सब को सेमी स्टाइल में हम करते रहेंगे और बनाते रहेंगे इनको एक के उसको छोड़के एक को ऐसे मिलाते रहेंगे और बनाते रहेंगे और इस तरह से हम बेद कम समय में एक खूप सूती चुटे चुटे कपड़ी जैसे हमारे पास पड़े रहते हैं साटन के उनको यूज़ करके हम एक सेंटर फ्लावर बास्किट भी रेडी कर सकते हैं अभी इजी लिगर पर इसमें हमारा कोई वो नहीं होता है इन्वेस्टमेंट में सिंपल सी गर में दागा यूज़ करेंगे और सुंदर से फ्लावर बना लेंगे इस तरह से यह वेस्ट मेरी मेटेरील हमारा यूज़ हो जाता है इस तरह सी लाष्ट किन पर बना यूज़ हो जाता है पी स्कोर लगा देंगे हम इस तरह से देखो यह हमारा बेद खोशूट लावर बनके रैडियो गए उसके बाद हम एक ग्रीन टेप लेंगे आप चाहे तो ग्रीन टेप में कई वैराइटी आ सकते हैं आप विदावर साइनिंग वाली एकदम नैचुरल जो ग्रीन ऐसे ले जाएंगे Dwwer बना लेंगे तक्रीब 30 से 40 अलग लग कलरके यह हमने बहुत सारे फ्लायूँ बना लिए अलग इनको ऐसी खटा करते रहेंगे एक के बाद एक खटा कर लेंगे सब फ्लावर को ऐसी खटा कर लिया सब फ्लावर को यह हमने सब फ्लावर एक खटे कर लिये एक में तक्रीबन हमने वान टू थ्री पोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन टूएल थर्टिन फ्लावर एक उसमें लिये हैं उसके बाद देखो यह जो सबसे बड़ा वाला हूँ रहेगा हमारा लोएक अतार उससे हम इसको ऐसे बन कर देंगे उसको तो यह हमारा एक बुक के सब बन गया है फ्लावर का बुक के बन गया है इसी तरह से हम चार पाँक ऐसे बुक के बन लेंगए अपने बास किट में डेकॉरेट करने के लिए देखिए कितनी खुमसूर्ट फ्लावर बुके बन गया हमारा इसके बाद हम ऐसे 5-6 बना लेंगे बुके इस तरह से हमने ये 3-4 बुके बना लिए 1-2-3 और ये 4 चार बुके बना लिए अपने बास्केट में लगाने के लिए अब इसको बास्केट में लगाएंगे हम ये हमने हमारी बास्केट ले लिया है इसके बाद हम फ्लावर को पकड़ेंगे और इसके अंदर ऐसे अच्छे से इनको सैट कर देंगे एक एक करके एक इदर इस कोर्नर में लगाएंगे आप चाहे तो इनको glue या gum glue machine से चिपका के भी रख सकते हैं पर मैं इनको वैसे ही रख के दिखा रही हूँ आप लोगों को इसके बाद एक यहां रखेंगे इच्छ Nepal है है और इसके बाद सबसे जो हमाया है वी वास्किट वाला यहां रख दिया है डेखिए मन देख फ्लावर बास्किट पर लियुक्रित आप चाहें तो इसे वो λέंगे फ्लावर बास्किट घिब न बना कर रहे हैं इस इसके तो ले स्कूACT करके हम इस इधर भी बन से उसको बांद के वोल पे हैंग भी कर सकते हैं क्योंकि ये प्लास्टिक की इधर साइड से हैंग भी हो सकते हैं तो इस तरह से पर मैं इसको सेंटर टेबल ही रखना चाहूंगी तो मैं इसको सेंटर टेबल में ही रखने के लिए हमने ये फ्लावर ब अगर आप लोगों को हमारा ये टोटोरियल पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राइब करना नहीं भूले थैंक यू